नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 30 दिसंबर, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। ऑनलाइन दाखिल खारिज अपील दायर करने हेतु आवश्यक दस्तावेजों के संबंध में सूचना। बिहार से झारखंड और कोलकाता के लिए चलेंगी नई बसें। आज Ayodhya Darbhanga के बीच Amrit Bharat train की होगी शुरुआत। वोटर आईडी में इन स्टेप्स को फॉलो कर बदलवाएं अपना पता। भारतीय टेस्ट टीम में मोहम्मद शमी की जगह शामिल हुआ यह तेज गेंदबाज। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार विधानसभा में एक पदों पर निकली भर्ती, इस दिन से करे आवेदन। बिहार विधानसभा सचिवालय के द्वारा सुरक्षा प्रहरी, डाटा एंट्री ऑपरेटर, चालक और कार्यालय परिचारी के कुल एक पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो बिहार विधानसभा सचिवालय की आधिकारिक वेबसाइट विधानसभा dot B I H dot N I C dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की शुरुआत 1 जनवरी 2024 से हो रही है, तो वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 21 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो सुरक्षा प्रहरी पदों के लिए किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं की परीक्षा उत्तीर्ण तथा अधिकतम 25 वर्ष तक की आयु वाले उम्मीदवार आवेदन कर सकेंगे। डाटा एंट्री ऑपरेटर पदों के लिए भी योग्यता बारहवीं पास निर्धारित की गई है, लेकिन अधिकतम आयु सीमा सैंतीस वर्ष है। चालक और कार्यालय परिचारी भर्ती के लिए दसवीं पास होना चाहिए और आयु सैंतीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। ऑनलाइन दाखिल खारिज अपील दायर करने हेतु आवश्यक दस्तावेजों के संबंध में सूचना। बिहार सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार के तहत पोस्ट शेयर कर ऑनलाइन दाखिल खारिज अपील श्रृंखला दो के तहत अपील दायर करने के लिए आवश्यक दस्तावेजों के संबंध में सूचना दी गई है, जिसके तहत वादी, प्रतिवादी, अन्य व्यक्ति अपील दायर कर सकते हैं। भूमि सुधार उप समाहर्ता के न्यायालय में अपील को ऑनलाइन दायर किया जा सकता है। अधिकतम तीस दिनों में भूमि सुधार उप समाहर्ता द्वारा निर्णय का प्रावधान है। यथासंभव आवेदन टाइप किया होना चाहिए। आवेदन में भूमि संबंधित आवश्यक सूचनाओं का होना सुनिश्चित कर ले। वकील का सहयोग लेने पर वकालतनामा का प्रयोग भी वैकल्पिक परंतु उपयोगी दस्तावेज है। दाखिल खारिज वाद निष्पादन के 30 दिनों के उपरांत अपील वाद दायर करने हेतु विलंब का कारण भी आवश्यक दस्तावेज है। उपरोक्त सभी दस्तावेजों को 2 एमबी के पीडीएफ फॉर्मेट में संधारित कर अपलोड किया जाना है। अपील प्राधिकार के निर्णय से असंतुष्ट होने की स्थिति में पुनर्वलोकन हेतु अपर समाहर्ता के यहाँ वाद दायर किया जा सकता है।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे Pretshila के बारे में। Pretshila गया शहर के लगभग 8 किलोमीटर उत्तर पश्चिम दिशा में स्थित है। यह हिंदुओं के लिए एक सम्मानित स्थान है जहां वे पिंडदान दिवंगत आत्माओं की शांति के लिए किया जाने वाला एक धार्मिक अनुष्ठान करते हैं। यह सदियों से चली आ रही एक परंपरा है और लोगों का मानना है कि इस जगह पर पूजा करने के बाद आत्मा को मोक्ष की प्राप्ति होती है। पहाड़ी की चोटी पर भगवान यम को समर्पित एक मंदिर है जो हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार मृत्यु के देवता हैं। मंदिर का निर्माण शुरू होने में इंदौर की रानी अहिल्याबाई होलकर द्वारा किया गया था, लेकिन कई बार इसका जीर्णोद्धार किया गया है। आप मंदिर के पास रामकुंड नामक एक तालाब देख सकते हैं, जहां माना जाता है कि भगवान राम ने इसमें एक बार स्नान किया था। आज बिहार में यहाँ लग रहा साल का आखिरी रोजगार मेला। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि 30 दिसंबर 2023 को बिहार के बेगूसराय के जिला नियोजन कार्यालय में साल का आखिरी रोजगार मेला लगने वाला है। इस बारे में बेगूसराय नियोजन कार्यालय के अधिकारी पंकज राजपूत और कामेश्वर कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस रोजगार मेला में 100 सीटों पर बहाली की जाएगी। वहीं इसमें भाग लेने वाले अभ्यर्थी का इंटर पास होना अनिवार्य है और साथ ही अभ्यर्थियों की उम्र सीमा 19 से 29 वर्ष होनी चाहिए और उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। इसके अलावा इस रोजगार मेला के बारे में जिला नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस रोजगार मेला में शामिल होने वाले आवेदकों का एनसीएस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है और साथ ही आवेदकों को अपने साथ अपना बायोडाटा, आधार कार्ड और पैन कार्ड, संबंधित शैक्षणिक प्रमाण पत्र, अंक पत्र और पासपोर्ट साइज दो रंगीन फोटो भी आयोजन स्थल पर लेकर आना अनिवार्य है। Nature Safari में बनेगा एक और glass bridge और dinosaur park. बिहार सरकार के वन विभाग के द्वारा Rajgir के Nature Safari park में एक और बड़ा glass bridge बनाने का निर्णय लिया गया है। ऐसे में इसको लेकर प्रस्ताव भी जल्द ही विभाग को भेजा जाएगा। वहीं इसके अलावा एक dinosaur park के निर्माण का भी निर्णय लिया गया है, जो कि बिहार का पहला dinosaur park होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Nature Safari में बनाए जाने वाले एक और glass bridge वर्तमान glass bridge से बड़ा होगा, ताकि अधिक से अधिक पर्यटक इसका आनंद ले सके। इसको लेकर डीएफओ राजकुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि glass bridge देखने के लिए पर्यटकों की भीड़ जुट रही है। इसी को देखते हुए एक और बड़ा glass bridge बनाने का निर्णय लिया गया है। इसके लिए विभाग को प्रस्ताव भेज दिया गया है। प्रस्ताव पर सहमति मिलने ही नए वित्त वर्ष में इसका निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा। पशुओं का एचएसबीक्यू रोगों के विरुद्ध निःशुल्क टीकाकरण एवं कृमिनाशन दवा वितरण अभियान। बिहार सरकार के पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार के तहत पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि पशुपालन निदेशालय के द्वारा राज्य के प्रत्येक गांव में पशुओं को एच रोगों के विरुद्ध निःशुल्क टीकाकरण एवं कृमिनाशन दवा वितरण अभियान चलाया जा रहा है, जिसका समय सुबह आठ बजे से शाम चार बजे तक निर्धारित किया गया है। बता दें कि निःशुल्क टीकाकरण एवं कृमिनाशन दवा वितरण अभियान 4 जनवरी 2024 तक चलाया जाएगा। वहीं जिन जिलों में यह अभियान चलाया जा रहा है उनमें पूर्वी चंपारण, मोतिहारी, पश्चिमी चंपारण, बेतिया, muzaffarpur, sitamarhi, पूर्णिया, katihar, madhepura, samastipur, सिवान एवं sheohar के नाम शामिल हैं। इस अभियान के तहत टीका कर्मियों द्वारा निर्धारित तिथि के अनुसार घर घर जाकर गाय एवं भैंस जाति के पशुओं का गला घोंटू एवं लंगड़ी रोग से बचाव हेतु निःशुल्क टीकाकरण एवं कृमिनाशक दवा का वितरण किया जाएगा। इससे जुड़ी विशेष जानकारी के लिए शून्य छह एक दो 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 तीन शून्य नौ चार दो या शून्य छह एक दो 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 छह शून्य चार नौ पर कॉल कर संपर्क किया जा सकता है। बिहार में और महंगी हो सकती है बिजली। बिहार में बिजली और भी महंगी हो सकती है। इसको लेकर बिजली कंपनियों के द्वारा नई बिजली दर का सार्वजनिक प्रकाशन कर दिया गया है और इस पर 15 जनवरी 2024 तक आम लोगों से आपत्ति व सुझाव भी मांगे गए हैं। वहीं सुझाव व आपत्ति मिलने के बाद इस पर 19 जनवरी 2024 से 2 फरवरी 2024 तक बिहार की राजधानी patna सहित पांच शहरों में आयोग की ओर से जनसुनवाई की जाएगी और फिर जनसुनवाई के बाद आयोग की ओर से 1 अप्रैल से पहले 2024-25 के लिए नई टैरिफ दर की घोषणा कर दी जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिजली कंपनियों के अनुसार 1 अप्रैल 2024 से राज्य भर में सूबे की बिजली दर 33 से 40 पैसे प्रति यूनिट तक महंगी हो सकती है। वोटर आईडी में इन स्टेप्स को फॉलो कर बदलवाएं अपना पता। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो घर बैठे वोटर आईडी में अपना पता बदलवाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको राष्ट्रीय मतदाता सेवा portal voter portal dot E C I dot G O V dot in पर जाना होगा, जहां आपको शिफ्टिंग ऑफ रेजिडेंस या correction of entries in existing electoral roll या रिप्लेसमेंट ऑफ EPIC या मार्किंग ऑफ PWD वाला ऑप्शन दिखेगा और साथ ही फॉर्म 8 दिखाई देगा, जिस पर आपको क्लिक करना है, जहां आपको अपना अकाउंट बनाकर लॉगिन करना होगा और फिर आपको वोटर आईडी कार्ड में बदलाव करने का विकल्प मिलेगा। यहां पर आपको राज्य, शहर और लोकसभा या विधानसभा का चुनाव करना है। इसके इसके बाद आपको अपने इलेक्टोरल रोल नंबर, जेंडर और माता पिता का नाम समेत बाकी चीजें भरनी है। फिर नया पता दर्ज करना है, साथ ही मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी भरनी है। अब सबमिट पर क्लिक कर दें, जिसके बाद आपका नया पता अपडेट हो जाएगा। बिहार से झारखंड और कोलकाता के लिए चलेंगी नई बसें। बिहार सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा बिहार के विभिन्न जिलों से झारखंड और कोलकाता के लिए तिरपन से अधिक मार्गों पर बसों के परिचालन के लिए परमिट दे दिया गया है। इसके साथ ही अगले साल 40 से अधिक नए मार्गों पर भी बसों का परिचालन शुरू करने का निर्णय लिया गया है। मालूम हो कि इसके लिए इलेक्ट्रिक सिटी बसों की खरीदारी की जाएगी। वहीं इसकी शुरुआत ग्यारह शहरों में होगी, जिसमें बिहार की राजधानी patna, गया, muzaffarpur, हाजीपुर, छपरा, vaishali, गोपालगंज, भोजपुर, बोधगया, Rajgir और nalanda शामिल है, जहां पहले चरण में 90 सिटी बसों की खरीद की जाएगी। इसके बाद बाकी शहरों के लिए भी सिटी बसों की खरीदारी की जाएगी। वहीं बसों के परिचालन को लेकर विभाग की ओर से नए बस स्टॉप का भी निर्माण करवाया जाएगा और साथ ही पुराने बस स्टॉप को दुरुस्त करने का भी काम किया जाएगा। इसके अलावा बसों के परिचालन से पहले ऑटो और सिटी बसों के रूट भी तय किए जाएंगे। नौकरी की तलाश में सबसे ज्यादा इस देश में जाते हैं बिहारी। विदेश मंत्रालय की ओर से एक रिपोर्ट जारी की गई है जिससे यह खुलासा हुआ है कि रोजी रोजगार की तलाश में बिहार के लोग सबसे ज्यादा किस देश में पलायन करते हैं। दरअसल इस रिपोर्ट के अनुसार बिहार के लोग सबसे अधिक 18 देशों में जा रहे हैं, जिनमें संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, Kuwait, Qatar, Oman, Bahrain, Malaysia, Afghanistan, Indonesia, Iraq, Jordan, Lebanon, दक्षिण सूडान, सीरिया, थाईलैंड, यमन और सूडान शामिल है। वहीं इस रिपोर्ट से यह भी खुलासा हुआ है कि विदेश पलायन करने वालों में बिहार से ज्यादा यूपी के लोग हैं। 15 दिसंबर 2023 की रिपोर्ट के अनुसार यूपी से जहां एक लाख बीस हजार एक सौ बयासी लोग रोजी रोजगार के लिए विदेश जाते हैं, तो वहीं बिहार से पचपन हजार आठ सौ तिरानवे लोग विदेश गए हैं। वहीं इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर झारखंड है, जहां से कुल 3,361 लोग विदेश गए हैं। आज Ayodhya Darbhanga के बीच Amrit Bharat train की होगी शुरुआत। Ayodhya Darbhanga के बीच आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हरी झंडी दिखाकर Amrit Bharat train का शुरुआत किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अयोध्या से दरभंगा के बीच यह ट्रेन कुल 12 स्टेशनों पर रुकेगी। वहीं केसरिया रंग की ये Amrit Bharat एक्सप्रेस 130 किलोमीटर प्रति घंटा रफ्तार से दौड़ेगी। यह ट्रेन गार्ड रूम में मॉनिटर के साथ लगेज रूम में सीसीटीवी, दिव्यांग व्यक्ति के लिए रैंप, अभिनव बाहरी रंग योजना, बेहतर और सौंदर्यपूर्ण मनभावन प्रकाश व्यवस्था आदि विशेषताओं से युक्त है। इसके अंदरूनी हिस्से में फोल्डेबल स्नैक टेबल, उपयुक्त धारक के साथ मोबाइल चार्जर, फोल्डेबल बोतल धारक, सौंदर्य की दृष्टि से मनभावन और सुविधापूर्ण रूप से डिजाइन किया गया सीट और बर्थ, बेहतर समान रैंक, एरोसेल आधारित अग्निशमन प्रणाली, रेडियम रोशनी, फर्श पट्टी, खुलने योग्य दर्पण फ्रेम, स्टैंड अलोन यात्री घोषणा और सार्वजनिक सूचना प्रणाली गार्ड द्वारा संचालित पीए सिस्टम से युक्त है। इसमें पुश पुल के लिए भी पावरफुल इंजन लगेंगे। आगे वाला इंजन ट्रेन को खींचेगा, पीछे वाला धक्का देगा। वहीं अगर इसके किराए की बात करें तो रेलवे बोर्ड के द्वारा जारी किए गए किराया तालिका के अनुसार पुश पुल एवं एलएचबी कोच वाली इस ट्रेन में 1 से 15 किलोमीटर तक सामान्य में 35 और शयनयान श्रेणी में 46 रुपए किराया तय किया गया है। 100 किलोमीटर तक यह क्रमशः सत्तावन एवं इक्यानवे रुपए है। इसी तरह 200 किलोमीटर के लिए यह क्रमशः 88 एवं एक सौ रुपए है। 500 किलोमीटर के लिए यह एक सौ चौरासी और 312 रुपए तय किया गया है। 1000 किलोमीटर के लिए यह 314 एवं 528 रुपए होगा।
प्रमोशन का लाभ मिल रहा या नहीं, बिहार सरकार करेगी समीक्षा। बिहार सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा राज्य के सभी सरकारी विभागों के प्रमुख, सभी प्रमंडलीय आयुक्त व जिलाधिकारी, बिहार लोक सेवा आयोग के सचिव, कर्मचारी चयन आयोग के सचिव एवं राज्य के अन्य संबंधित कार्यालयों को निर्देश देते हुए कहा गया है कि बिहार सरकार के विभिन्न सेवा संवर्गों एवं सेवाओं में प्रमोशन दिए जाने के मामलों की बिहार के मुख्य सचिव स्तर पर उच्च स्तरीय समीक्षा की जाए, इसलिए वे अपने अपने कार्यालयों में दिए गए उच्चतर प्रभार और वेतनमान की पूरी रिपोर्ट दे। मालूम हो कि इसको लेकर विभाग के संयुक्त सचिव रजनीश कुमार के द्वारा रिपोर्ट के तहत दी जाने वाली प्रमुख जानकारियों से जुड़े फॉर्मेट भी जारी किए गए हैं। इसी के आधार पर रिपोर्ट में जानकारी दे दी है। विभाग के अनुसार अगर किसी कार्यालय के द्वारा अपने कर्मियों को उच्चतर प्रभार नहीं दिया गया है तो उन्हें इसका भी जानकारी देना होगा और साथ ही अब तक क्यों नहीं किया गया है इसका कारण भी बताना होगा। सूबे के 3105 शिक्षक जुड़ेंगे परीक्षा ऐप से। इंटर और मैट्रिक वार्षिक परीक्षा में पारदर्शिता लाया जा सके, इसके लिए बिहार बोर्ड की ओर से राज्य के 3105 शिक्षकों को परीक्षा ऐप से जोड़ा जाएगा, जिसके बाद ये सभी शिक्षक परीक्षा खत्म होने के बाद बोर्ड की परीक्षा में उपस्थित व अनुपस्थित छात्रों की संख्या के साथ निष्कासन की जानकारी देने का काम करेंगे, ताकि बोर्ड अपनी ओर से आगे की कार्रवाई कर सके। बता दें कि इसके लिए शिक्षकों को बोर्ड की ओर से प्रशिक्षित भी किया जाएगा, जिसके तहत पाँच और छह जनवरी को सुबह दस से साढ़े बारह बजे तक और एक से तीन तीस बजे तक हर प्रमंडल के शिक्षकों को जिलावार और पालीवार अलग अलग प्रशिक्षित किया जाएगा। वहीं इस प्रशिक्षण में शिक्षकों को यह जानकारी दी जाएगी कि इस ऐप को कैसे इस्तेमाल किया जाता है, जानकारी को कैसे अपलोड करना है इत्यादि। इसके लिए बोर्ड की ओर से शेड्यूल जारी कर दिया गया है। Purnia Airport का डिजाइन तैयार, 432 करोड़ रुपए जारी। बहुत जल्द ही Purnia Airport को लेकर लोगों को खुशी मिलने वाली है। दरअसल एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा Purnia Airport का डिजाइन तैयार कर लिया गया है और इसके साथ ही 432 करोड़ रुपए भी जारी किए गए हैं। ऐसे में अब यह कयास लगाए जाने लगे हैं कि चुनाव से पहले इस एयरपोर्ट के निर्माण का शिलान्यास हो सकता है। मालूम हो कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा बिहार सरकार और जिला प्रशासन से पंद्रह एकड़ और जमीन के अलावा फोर लेन कनेक्टिविटी रोड देने की मांग की जा रही है ताकि एयरपोर्ट का काम शुरू किया जा सके। भारत सरकार के नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के द्वारा यह भी कहा गया था कि जिस दिन बिहार सरकार के द्वारा पंद्रह एकड़ जमीन के साथ फोर लेन कनेक्टिविटी दे दी जाती है, उसके एक सप्ताह के अंदर ही इसका काम शुरू कर दिया जाएगा। इससे पहले जिला प्रशासन के द्वारा बावन दशमलव एक आठ एकड़ जमीन अधिकृत कर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को सौंप दिया गया है और इसको लेकर एमओयू भी हो चुका है। स्टेशनों पर रेलवे लगा रहा पैनिक बटन, जानिए क्यों। भारतीय रेलवे की ओर से यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए कई जरूरी कदम उठाए जाते हैं। इसी कड़ी में रेलवे की ओर से यात्रियों को सफर के दौरान किसी प्रकार की कोई परेशानी न हो, उसको ध्यान में रखते हुए रेलवे स्टेशनों पर एक खास तरह की पैनिक बटन लगाई जा रही है। बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार यह पैनिक बटन मध्य रेलवे के द्वारा अपने नेटवर्क से जुड़े स्टेशनों पर लगाने की योजना बनाई जा रही है। इसके लिए एक सौ सत्रह रेलवे स्टेशनों का चयन किया गया है। मालूम हो कि यह एक खास तरह का उपकरण है जिसका उपयोग यात्री आपातकालीन स्थिति में कर रेलवे सुरक्षा बल को सचेत कर सकते हैं और साथ ही इस पैनिक बटन की मदद से यात्री मुसीबत के समय आरपीएफ कर्मियों से सहायता भी मांग सकते हैं। बता दें कि पैनिक बटन की स्विच को आप जैसे ही दबाएंगे तो सीधे एक अलर्ट आरपीएफ के कंट्रोल रूम पहुंचेगा, जिसके बाद यात्री की पहचान कर उस तक मदद पहुंचाई जाएगी। बिहार के मौसम में हुआ बदलाव। बिहार के मौसम में बदलाव होना शुरू हो गया है। बीते दिन राज्य के अधिकतर जिलों में सीजन का सबसे अधिक कोहरा देखने को मिला। वहीं patna मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर आशीष कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अगले तीन दिनों के दौरान सुबह के समय राज्य के अधिकांश भागों के एक या दो स्थानों में हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाए रहने का पूर्वानुमान है। दूसरे और तीसरे दिन राज्य के दक्षिण पश्चिम एवं दक्षिण मध्य भाग के एक या दो स्थानों में सुबह के समय घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र से प्राप्त आंकड़ों के मुताबिक 30 दिसंबर से एक ताजा पश्चिमी विक्षोभ पश्चिमी हिमालय क्षेत्र को प्रभावित करने की संभावना है। इसके फलस्वरूप बिहार के मौसम का रुख बदलेगा। कुहासे में बढ़ोतरी होते ही नए साल के शुरुआत में बारिश भी होने की संभावना है। आईएमडी बिहार के अनुसार आज राज्य के उत्तर पश्चिम, उत्तर मध्य एवं दक्षिण पूर्व भागों के कुछ स्थानों में घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। वहीं राज्य के उत्तर पूर्व भाग के अधिकांश स्थानों में हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा और राज्य के पश्चिमी एवं मध्य भागों के कुछ स्थानों में घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। बिहार की इस बेटी ने पांच दिनों में पांच नौकरियां की हासिल। बिहार के जमुई की रहने वाली टीनू के द्वारा पांच दिन में पांच नौकरियां हासिल कर सभी को चौंकाने का काम किया गया है। दरअसल टीनू का सबसे पहला चयन 22 दिसंबर को कंप्यूटर ऑपरेटर के पद के लिए हुआ है, तो वहीं 23 दिसंबर को बीएसएससी सीजीएल की प्रतियोगिता परीक्षा में सफल होकर सहायक प्रशाखा पदाधिकारी बने। 25 दिसंबर को बीपीएससी द्वारा आयोजित शिक्षक भर्ती परीक्षा के 6 से 8 संवर्ग में सफलता हासिल की। 26 दिसंबर को बीपीएससी द्वारा आयोजित शिक्षक भर्ती परीक्षा के माध्यमिक विद्यालय 9 से 10 संवर्ग तथा उच्च माध्यमिक 11 से 12 विद्यालय के लिए भी सफलता हासिल की। ऐसे में इन पांचों प्रतियोगिता में सफलता हासिल कर टीनू ने बड़ी कामयाबी हासिल की है। बता दें कि 27 वर्षीय टीनू यूपीएससी की तैयारी करना चाहती है। सरकारी फार्मेसी कॉलेज में नई नियुक्ति की तैयारी। बिहार सरकार के द्वारा राज्य के सरकारी फार्मेसी कॉलेज की स्थिति को देखते हुए इन कॉलेजों में शिक्षकों की बहाली प्रारंभ करने की तैयारी की जा रही है। दरअसल इन कॉलेजों में नियमित शिक्षक नहीं होने की वजह से छात्रों को काम चलाऊ पढ़ाई करवाई जा रही है। ऐसे में इन स्थिति को देखते हुए शिक्षक बहाली के लिए विभाग के स्तर पर कवायद शुरू कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार में पांच सरकारी फार्मेसी कॉलेज है, जिसमें सबसे पुराना फार्मेसी कॉलेज राजकीय फार्मेसी संस्थान patna है। मालूम हो कि फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के निर्धारित मानकों के अनुसार इन संस्थानों में छात्रों की संख्या के आधार पर करीब 27 शिक्षकों की दरकार है, जबकि यहां अभी सात शिक्षक ही कार्यरत हैं। ललन सिंह के इस्तीफे पर विपक्षी पार्टियों ने बोला हमला। बीते दिन ललन सिंह के द्वारा जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बढ़ गई है। एनडीए में शामिल कई पार्टियों के द्वारा ललन सिंह पर हमला बोला जा रहा है।
बता दें कि हम पार्टी के संरक्षक जीतन राम मांझी के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर लिखा गया है कि नीतीश कुमार की तीन वर्षीय योजना के तहत ललन सिंह का भी पत्ता साफ कर दिया गया है। वैसे ललन बाबू को समझना चाहिए था कि जो नीतीश कुमार फर्नांडिस साहब के न हुए, आरसीपी बाबू शरद यादव दिग्विजय सिंह के न हुए, वह उनके कैसे होंगे। ऐसा कोई सगा नहीं जिसे नीतीश ने ठगा नहीं। वहीं बिहार भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा कहा गया कि नीतीश कुमार ही जेडीयू के सर्वमान्य नेता हैं, इसलिए ये उन्हीं की पार्टी है। ललन सिंह के इस्तीफा देने पर हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। वहीं वहीं इसके अलावा राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के नेता उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा कहा गया कि पहले भी कई नेता पार्टी छोड़कर गए हैं। पूर्व नेता जॉर्ज फर्नांडिस और आरसीपी सिंह तो कितने साल से थे, तो वो भी हटे या हटाए गए। राजनीति की परिस्थिति के हिसाब से फैसला होता है। उन्होंने कहा कि ललन सिंह के जाने से जेडीयू एकाएक खत्म नहीं होगी, लेकिन धीरे धीरे जेडीयू पूरी तरह खत्म हो जाएगी। सीएम नीतीश के जेडीयू अध्यक्ष चुने जाने पर तेजस्वी यादव की प्रतिक्रिया। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के अपने पद से इस्तीफा दिए जाने के बाद जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बन चुके हैं। ऐसे में सीएम नीतीश के जेडीयू अध्यक्ष बनने पर बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा अपनी पहली प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार को पार्टी के नए अध्यक्ष बनने पर शुभकामनाएं। वह पहले भी जेडीयू के अध्यक्ष रहे हैं, वह पार्टी के सर्वमान्य नेता हैं। पार्टी का यह चुनाव है, अच्छी बात है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जिस तरह से बिहार में महागठबंधन सरकार चल रही है, उससे बीजेपी बौखला चुकी है। जब महागठबंधन ने मिलकर चुनाव लड़ा था तब बीजेपी को बुरी तरह से हरा दिया था, तो हमारे गठबंधन से बीजेपी के हाथ पांव फूलने लगे हैं। इस वजह से बीजेपी ऐसे बेफिजूल के बयान दे रही है। भारतीय टेस्ट टीम में मोहम्मद शमी की जगह शामिल हुआ यह तेज गेंदबाज। बीसीसीआई के द्वारा साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले जाने वाले दूसरे टेस्ट मैच से पहले भारतीय टीम में मोहम्मद शमी की जगह दाएं हाथ के तेज गेंदबाज आवेश खान को जगह दिया गया है। बता दें कि आवेश खान के द्वारा अभी तक भारत के लिए टेस्ट डेब्यू नहीं किया गया है। इसके अलावा आवेश खान के द्वारा भारत के लिए आठ वनडे और उन्नीस टी ट्वेंटी I match खेले गए हैं। इनके नाम बाईस दशमलव छह पांच की औसत से एक सौ उनचास प्रथम श्रेणी विकेट दर्ज है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दूसरा टेस्ट मैच तीन जनवरी से खेलना शुरू किया जाएगा, जो कि सात जनवरी दो हज़ार चौबीस तक चलेगा। यह मैच केप टाउन में खेला जाना है। वहीं भारतीय टीम ने पहले टेस्ट मैच में साउथ अफ्रीका से बत्तीस रन से हार का सामना करना पड़ा था। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। स्वतंत्रता सेनानी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस में पोर्ट ब्लेयर में भारत की आजादी का झंडा लहराया। भारत ने उन्नीस सौ उनचास में चीन को मान्यता दी। सूर्य शेख गांगुली ने 2008 में छियालीसवीं राष्ट्रीय ए शतरंज चैंपियनशिप की खिताब जीती। बीसवीं सदी के महान संत और समाज सेवक रमन महर्षि का अठारह में जन्म हुआ। भारत के युवा बैडमिंटन खिलाड़ी सौरभ वर्मा का उन्नीस सौ बानवे में जन्म हुआ। संसद के लोकसभा सदस्य और संस्कृत के विद्वान साथ ही आर्य समाज के नेता के रूप में भी प्रसिद्ध प्रकाश वीर शास्त्री का उन्नीस सौ तेईस में जन्म हुआ। प्रथम भारतीय शतरंज मास्टर मैनुअल आरो का उन्नीस सौ पैंतीस में जन्म हुआ। भारत के प्रसिद्ध राजनैतिक विश्लेषक, वरिष्ठ पत्रकार और हिंदी प्रेमी वेद प्रताप वैदिक का उन्नीस सौ चौवालीस में जन्म हुआ। प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता हनुमप्पा सुदर्शन का 1950 में जन्म हुआ। जाने माने वैज्ञानिक विक्रम साराभाई का 1971 में निधन हुआ। हिंदी के कवि और गजलकार दुष्यंत कुमार का 1975 में निधन हुआ। रघुवीर सहाय हिंदी के साहित्यकार व पत्रकार रघुवीर सहाय का 1990 में निधन हुआ। भारत के प्रसिद्ध साहित्यकार, पत्रकार और कादम्बनी पत्रिका के संपादक राजेंद्र अवस्थी का 2009 में निधन हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे विभिन्न पदों के लिए नौकरियों के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे विभिन्न पदों के लिए नौकरियों के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक website H T T P S colon slash slash R A S H T R I A V I K A S Y O J N A dot O R G विभिन्न पदों के लिए नौकरियां देने का दावा करती है और उम्मीदवारों से आवेदन शुल्क के रूप में एक हजार छह सौ पचहत्तर रुपए का भुगतान मांग रही है। पीआईबी ने अभी ट्वीट में आगे लिखा है कि वेबसाइट फेक है, वेबसाइट का संबंध एग्रीकल्चर इंडिया से नहीं है। किया मोटर्स के मालिक के नाम में छिपा है बड़ा अर्थ। आपने किया मोटर्स का नाम तो जरूर सुना होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि किया का अर्थ क्या है और इस कंपनी के मालिक कौन है? दरअसल किया मोटर्स साउथ अफ्रीका की ऑटोमोबाइल कंपनी है जो पैसेंजर व्हीकल सेल करती है। इसकी स्थापना जून 1944 में हुई थी। उस दौरान ये कंपनी साइकिल का निर्माण करती थी। फिर वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में कंपनी ने होंडा की स्मॉल मोटरसाइकिल का प्रोडक्शन किया और फिर उन्नीस सौ बासठ में ट्रक का निर्माण करना शुरू कर दिया गया और कंपनी ने उन्नीस सौ चौहत्तर में अपनी पहली ब्रिसा रेंज कार का निर्माण करना शुरू कर दिया। मालूम हो कि किया की पेरेंट कंपनी हुंडई है। ऐसे में वर्तमान में इस कंपनी के मालिक हुंडई के ही मालिक है, जिनका नाम चुंग जू युंग है। उन्नीस सौ अंठानवे से पहले यह स्वतंत्र हुआ करती थी। वहीं किया के तीन अर्थ होते हैं, जिसमें सबसे पहले अर्थ राजा होता है, दूसरा अर्थ रक्षक होता है और तीसरा अर्थ डिफेंडर होता है। व्हाट्सएप में मिलने वाला है एआई चैटबॉट का फीचर। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल्स हर क्षेत्र में ऐड हो रहे हैं। अब मेटा भी व्हाट्सएप में एआई चैटबॉट का सपोर्ट देने वाली है। जल्द आप व्हाट्सएप में मेटा एआई चैटबॉट का इस्तेमाल कर पाएंगे। फिलहाल कंपनी इस पर काम कर रही है और ये कुछ बीटा टेस्टर्स के पास उपलब्ध है। मेटा एआई चैटबॉट का ऑप्शन आपको चैट विंडो के बॉटम में हरे प्लस आइकन के ऊपर मिलेगा। एक गोल सा नीले कलर का ऑप्शन आपको तब दिखेगा जब आप इसे सेटिंग से ऑन करेंगे, यानी ये डिफॉल्ट रूप से ऐप में नहीं आएगा। इससे उन लोगों को फायदा होगा जो इसे यूज नहीं करना चाहते और सिर्फ मैसेजिंग का मजा लेना चाहते हैं। एआई चैटबॉट को ऑन करने के लिए आपको सेटिंग में जाकर चैट सेटिंग में आना होगा और यहाँ आपको शो मेटा एआई बटन का ऑप्शन मिलेगा। इसे करने के बाद ही आपको एआई चैट बॉट बाहर चैट विंडो में दिखेगा। मेटा एआई की मदद से आप अन्य चैट बॉट की तरह ही अलग-अलग विषय पर जानकारी ले पाएंगे। चैट बॉट से बातचीत शुरू करने से पहले आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसमें आपको सभी टर्म्स एंड कंडीशन अग्रीमेंट को एक्सेप्ट करना होगा। इसमें कहा गया है कि कंपनी अपने एआई चैटिंग एक्सपीरियंस को चैटबॉट को और बनाने के लिए यूज करेगी, यानी आपके टेस्ट सवालों का तरीका आदि सब कुछ एआई चैटबॉट को बेहतर बनाने के लिए यूज किया जाएगा।
हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने किस देश पर पहले टेस्ट क्रिकेट जीत हासिल की है? Option A Britain, option B New Zealand, option C Australia, option D Zimbabwe. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया। अगला सवाल, हाल ही में किस शहर में देश की पहली एआई सिटी का निर्माण किया जाएगा? Option A Mumbai, option B Bangalore, option C Delhi, option D Lucknow. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी लखनऊ। अगला सवाल, हाल ही में टेक्नो स्मार्टफोन ने किसको अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? Option A Katrina Kaif, option B Deepika Padukone, option C Ranveer Singh, option D Varun Dhawan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी दीपिका पादुकोण। अगला सवाल, बंकिम चंद्र मित्र की गिरफ्तारी कब हुई थी? Option A 1912, option B 1913, option C 1914, option D 1915। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 1915। अगला सवाल, बिहार के किस जिले में होम रूल का प्रचार नहीं हुआ है? Option A Patna, option B muzaffarpur, option C Champaran, option D Saran. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी चंपारण। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है अनवर करीम खान, रंतोष कुमार, नन्नू गोलू कुमार, अरशद अंसारी, नैन प्रकाश यादव, ऋषिकेश शाह, राजकिशोर महतो, विवेक मिश्रा, राजीव कुमार, गोनर शर्मा, कृष्णा कुमार, रंजीत कुमार, मोहम्मद अफजल मंसूरी, अतीक खान, शोभानंद ठाकुर, मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार सीएम नीतीश के दूसरी बार जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने पर पार्टी को मजबूती मिलेगी या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।